Good morning friends, myself Ashish Bachwani और SkilTal एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं स्टैंडर्ड 6 में सोशल साइंस के बारे में। बेसिकली आज हम फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं, तो फर्स्ट चैप्टर से पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं कि कौन सा हमारा फर्स्ट चैप्टर है। हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है उसका नाम है एंशिएंट पीपल, मतलब कि जो पुराने ज़माने के जो लोग हुआ करते थे उसके बारे में हम आज जानने वाले हैं कि जो हमारे हमसे पहले जो 3000, 4000 या 15,000 साल पहले जो भी लोग रहा करते थे हमारी अर्थ पे, वो कैसे रहते थे, क्या खाना खाते थे, क्या कपड़े पहनते थे और शायद नहीं भी पहनते थे। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में हम आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। सो चैप्टर का नाम है तो एंशिएंट पीपल के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो पहले मैंने यहाँ पे एक छोटी सी इमेज रखी है ना, इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, हजारों साल पहले वो लोग क्या क्या करते थे। तो मैंने एक इमेजिनरी एक अच्छी सी फोटो यहाँ पे रखी हुई है, तो वो लोग क्या करते थे तो देख लेते हैं कि 1000 साल पहले, 2000 साल पहले जो एंशिएंट पीपल थे, जो पुराने ज़माने के लोग थे, वो खाना खाने के लिए खेती करते थे। पहली चीज़ हमने पढ़ी, फार्मिंग करते थे। साथ ही साथ पीने के लिए उनको क्या चाहिए था? पानी। तो ज़्यादातर वो रिवर साइड, मतलब कि जहां पे नदी हो उसी के पास रहना पसंद करते थे। और नंबर 3, कभी कभी शिकार भी करते थे। जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो एक इंसान है ये फिश पकड़ने की कोशिश कर रहा है, है ना, ताकि उस फिश को पकड़ के पका कर उसको खा सके। तो ये कुछ लोग हैं जो क्या कर रहे हैं, कोई देख रहा फिशिंग कर रहा है, कोई बोटिंग कर रहा है, बोट चला रहा है, कोई खेती कर रहा है, है ना, और कोई क्या कर रहा है, खेत को पानी प्रोवाइड कर रहा है। मतलब इसे हम इरिगेशन कहेंगे कि जब कोई खेती होती है तो उसको ग्रो करने के लिए क्या चाहिए, वाटर चाहिए। तो ये चीज़ें हमने देखी कि 8000 साल पहले ये चीज़ें होती थी। अब अगर हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया की बेसिकली चीज़ें देखें तो ये कितने साल पुराने हैं और कहाँ के लोग हैं। तो ये लोग कहाँ के हैं? नियर रिवर नर्मदा, ये Narmada river के लोग हैं, नर्मदा के आसपास रहते थे। कितने साल पहले रहते थे? 8000 साल पहले रहते थे। और क्यों रहते थे? ताकि इनको रिवर के आसपास से क्या मिल सके, खाना मिल सके। तो बेसिकली ये लोग कहाँ के हैं? ये लोग हैं रिवर नर्मदा के पास के लोग। कितने साल पहले रहते थे? तो ये लोग 8000 साल पहले रहते थे। और क्यों रहते थे? तो ये लोग खाना खाने के लिए और खाना मिले इसलिए रहते थे।
तो पहली तीन चीजें हमने समझी कि ये लोग कहाँ पर रहते थे, near Narmada 8000 years ago and for getting a food, मतलब कि खाना उनको मिल सके, वो अच्छी तरह से अपनी लाइफ को स्पेंड कर सके, इसलिए वो रिवर के पास ही रहते थे। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये लोग रहते कहाँ थे और किस तरह से रहते थे। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में होंगे जिसके क्वेश्चन के आंसर मैं आपको आगे दूंगा। तो नॉर्मली हमने देखी कि 8000 साल पहले लोग यहाँ पर रहते थे और इस तरह से रहते थे। अब हमने देखा कि ये लोग रिवर नर्मदा में रहते थे, तो मैप में हम लोग देख लेते हैं कि ये रिवर नर्मदा है कहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने इंडिया का मैप रिप्रेजेंट किया है जो आफ्टर 1947 मतलब कि इंडिपेंडेंट के बाद का है। यहाँ पे मैं एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर रहा हूं जो शायद आपको नहीं दिख रही होगी, बट अब आपको विजिबल है। ये जो रेड कलर की लाइन है यहां अमरकंटक से शुरू होती है और यहां पे गुजरात के पास आकर खत्म होती है। ये है रिवर नर्मदा। तो हमने जो अभी अभी लोगों के बारे में पढ़ा, ये लोग कहाँ के थे? Narmada river के आसपास, मतलब कि यहां रहते थे ये लोग। क्लियर है? सेकंड बात करें तो इसको और क्लियर तरीके से अगर हम मैप में समझने की कोशिश करें तो ये लोग यहां पर हैं। देखो मैंने रिवर नर्मदा का बहुत ही क्लियर मैप लिया हुआ है यहाँ पे। ये रहा रिवर नर्मदा का मैप, जो शुरू कहां से होता है? अमरकंटक। उसके बीच में बहुत सारे लोकेशंस आते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है भेड़ाघाट, ये पूरी रिवर नर्मदा है, उसमें ओमकारेश्वर और महेश्वर, ये तीन अलग अलग मंदिर हैं, लोकेशंस हैं जहां पे आसपास में सबसे ज्यादा लोग रहते थे, है ना। और ये अमरकंटक, तो मैंने चार लोकेशन दिखा दिए इंडिया के अंदर। ये रहा इसका मैप जहां पे लोग रहते थे, यही उसका मैप है। नर्मदा के आसपास लोग रहते थे कितने साल पहले? 8000 ईयर्स अगो, मतलब कि 8000 साल पहले। क्यों रहते थे? ताकि उनको क्या मिल सके? बेसिक फूड, खाने के लिए जो भी उनको चीज़ें की ज़रूरत थी, जैसे कि फिश हो गया, हंटिंग करना, खाना पकाना, खेती करना, इसके लिए वो रिवर के पास में रहते थे, क्योंकि खेती करने के लिए बेसिकली पानी चाहिए और पानी उनको रिवर से बहुत ही ईजीली मिल जाता था। सेकंड अगर हम बात करें तो वो लोग क्या करते थे, उन्होंने इन्वेंशन किया आग का, मतलब कि फ्लेम। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये लोग खाना पकाते थे इस तरह से, है ना। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, we used whip, okay sorry, ये लोग क्या करते थे, खाना पकाते थे, making a food by hunting. इनको खाना कैसे मिलता था? खेती करके भी मिलता था और हंटिंग मतलब कि शिकार करके भी मिलता था। अब यहाँ पे मैंने एक अच्छी सी इमेज रखी है, इस इमेज को समझने की कोशिश करते हैं कि ये इंसान है, ये क्या कर रहा है, इस इंसान ने कपड़े पहन के रखे हैं, आप देख सकते हो ना, ये इसने कपड़ा पहना हुआ है। ये कपड़ा कौन सा है, इसके पास ये कपड़ा आया कहां से?
तो ये है एक स्किन। क्या है? स्किन। किसकी स्किन है? तो किसी एनिमल की स्किन है। जैसे आप सबको पता होगा लायन हो गया, टाइगर हो गया, ऐसे एनिमल्स को मारकर उनकी स्किन को निकालकर ये लोग पहनते थे। क्यों पहनते थे? ताकि जब ठंड की मौसम हो तो उनको ठंड ना लगे, बारिश है तो बारिश में बचा जा सके। और सिमिलरली ऐसे एनिमल्स को हंट करने के बाद, मारने के बाद उनकी जो गोश्त, मतलब कि उनकी जो बॉडी के अलग अलग पार्ट्स होते थे, हड्डियां होती थी, उनको पकाकर खाते थे इस तरह से, और उनको एक हैप्पीनेस मिलती थी हंटिंग करने में भी। ओके, और हंटिंग करने के लिए वो लोग क्या करते थे? अलग अलग वेपन्स, मतलब कि हथियार यूज करते थे। जैसे आपने देखा यहाँ पे इनके पास एक हथियार है। तो वो लोग खेती भी करते थे, फिशिंग भी करते थे, और फूड के लिए क्या करते थे? हंटिंग भी करते थे। और हंटिंग करने के साथ साथ उसको इस तरह से आग में पकाकर खाने को और अच्छी तरह से उसको कुक करने के बाद खाते थे। सेकंड, अगर हम देखें यहीं पर कि ये लोग क्या करते थे, तो ये लोग अलग अलग वेपन्स यूज करते थे। किसके वेपन्स यूज करते थे? तो ये लोग वेपन्स यूज करते थे हंटिंग के लिए वुड और स्टोन। देखो यहाँ पे देख सकते हो कि ये इंसान है, है ना, इसके हाथ में आप देख सकते हो कि ये जो है ये लकड़ी का बना हुआ है और ये जो है एक पत्थर से बना हुआ है। इसे क्या करना है, इस इंसान का या एक जानवर है, इस इंसान को इस जानवर का शिकार करना है, उसे हंट करना है, उसे मारना है। तो इसके लिए ये क्या करता, एक हथियार बनाता, जिससे क्या हो कि ये जो टाइगर है ये इसको मार ना दे, अपनी लाइफ को वो सिक्योर करे, अपने आप को बचाने के लिए ये इस तरह से वेपन्स बनाता था। वेपन्स किसके बने होते थे? या तो स्टोन मतलब कि पत्थर के बने होते थे, या फिर वुड मतलब कि लकड़ियों के बने हुए थे। तो इस तरह से जो पुराने जमाने के लोग हैं हंटिंग करते थे और हंटिंग के लिए ऐसे अलग अलग वेपन्स भी बनाते थे। सिमिलरली अगर हम बात करें तो कौन कौन से वेपन्स बनाते थे, तो वेपन्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए, आप देख सकते हो कि ये जो वेपन्स है ज्यादातर पास्ट में बने हुए हैं, मतलब कि ऐसे वेपन्स बनते थे पास्ट में। देख सकते हो ये एरो एंड बो, आपने देखा होगा जो भगवान श्री राम है उनके हाथ में से बड़ा सा धनुष होता था, तो ये उस तरह से है, और ये बड़ा सा तीर कमान है। फिर ऐसे पत्थर की लकड़ियां और इन दोनों को, पत्थर और लकड़ियां इन दोनों को मिक्स करके ये लोग हथियार बनाते थे। सिमिलरली ये क्या करते थे, लकड़ियों के ऊपर आग लगाकर जानवरों को डराने की कोशिश करते थे। जानवरों को आग से बहुत डर लगता है, है ना, तो उनको डराने के लिए, उनका शिकार करने के लिए या अपने आप को बचाने के लिए, रात को अगर वो जंगल में सो रहे हैं तो कोई एनिमल उनके ऊपर शिकार ना कर दे, इसलिए घर के आसपास ऐसी मशाल, छोटी छोटी लकड़ियों को जलाकर रखते थे ताकि उनका शिकार ना करे, मतलब कि एनिमल्स उनको मार ना दें। ओके, तो इस तरह से आप देख सकते हो ऐसे अलग अलग तरीके के बहुत सारे हथियार बनाते थे और उन हथियार का इस्तेमाल, वेपन्स का इस्तेमाल करते थे हंटिंग करने के लिए और अपनी लाइफ को बचाने के लिए भी।
सिमिलरली अगर हम आगे बढ़ें तो एनिमल्स के साथ साथ हमने एक इन्वेंशन किया। जैसे हम लोगों ने कहा ना, मैंने आपको बताया कि टाइम के साथ साथ इंसान चेंज होता गया। इंसान को पहले तो इंसान कपड़े नहीं पहनते थे, फिर उन्होंने हंटिंग करना शुरू किया तो कपड़े, वो जो जानवरों की स्किन है वो उनकी कपड़े बनते गए। फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने हंटिंग करना शुरू किया, फिर पानी का इस्तेमाल खेती में करना शुरू किया। अब प्रॉब्लम ये है कि जो एनिमल्स हैं और एनिमल्स के साथ साथ उनका जो घर है वो बदलता रहता था, वो ट्रांसपोर्ट करते थे एक जगह से दूसरी जगह। आज मानो कि इस ज़मीन पे खेती कर ली, यहाँ पे फिशिंग कर ली, तो मानो कि इस एरिया में बारिश नहीं हुई, पानी खत्म हो गया, तो पानी के लिए वो एक एरिया से दूसरे एरिया में ट्रांसपोर्ट करते थे, एक जंगल से दूसरे जंगल में जाते थे और अपने साथ जितने भी एनिमल्स हैं, जितनी भी भेड़ बकरियां हैं, उनको ले जाना, पैदल जाना, ओके, और अपना जो घर है उसको बदलना, ये बहुत ही डिफिकल्ट होता था। तो इंसान ने क्या किया, इन्वेंशन किया, एक व्हील इन्वेंट किया, एक व्हील का इन्वेंशन किया जो इंसानों का सबसे पहला इन्वेंशन माना जाता है। Okay, so invention of the wheel is the first invention of the world. दुनिया की सबसे पहली खोज कही जाती है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक व्हील है, है ना। इससे क्या हुआ, अगर हमने व्हील तो बना दिया, इससे हमारे ट्रांसपोर्टेशन ईजी हो गए। कैसे ईजी हो गए, तो आप देख सकते हो कि हमने सबसे पहले ब्लॉक कार्ट बनाने शुरू किए, ब्लॉक कार्ट बनाने शुरू किए, है ना। फिर आप देख सकते हो कि ये आगे दो बुल है और पीछे ये कार्ट लगा हुआ है जिसमें व्हील्स रखे हुए हैं, जिससे क्या होगा, ब्लॉक चलती थी, पीछे पीछे कार्ट भी चलती थी और कार्ट पे जो है इंसान बैठते थे, कुछ सामान रखा जाता था। तो जहां पे हमें पैदल जाने में टाइम लगता था, एनर्जी यूज होती थी, थकान होती थी, वो अवॉइड हो गया। अब किसी भी जगह पे आप तुरंत और बहुत ही जल्दी पहुंच सकते थे ब्लॉक कार्ट का इस्तेमाल करके। फिर ब्लॉक तो मतलब कि कुछ किलोमीटर चलने के बाद थक जाती थी, तो अब ब्लॉक को किसके साथ हमें एक्सचेंज करना है, ब्लॉक कार्ट के साथ हमने फिर बनाया हॉर्स कार्ट, जो सबसे हॉर्स आप सबको पता होगा ना, एकदम तेजी से दौड़ता है, तबड़िक तबड़िक करके दूर दूर तक चलता रहता है। तो इसका हमने इन्वेंशन किया हॉर्स कार्ट, जो आज भी आप बैंगलोर, पुणे या कहीं पे भी चले जाओ, अभी भी आप गांव वगैरह में चले जाओ तो कुछ कुछ इलाकों में आपको ये हॉर्स कार्ट मिलेंगे। तो हॉर्स कार्ट में भी आप देख सकते हो यहाँ पे लकड़ियों का एक व्हील बनाया हुआ है दोनों तरफ, तो हॉर्स कार्ट का भी इस्तेमाल होता था after the using of wheel, मतलब कि व्हील के इन्वेंशन होने के बाद हम इन चीज़ों का इस्तेमाल करना हमने शुरू कर दिया। फिर अगर हम बात करें एंशिएंट पीपल की, तो एंशिएंट पीपल क्या करता था, मतलब पुराने ज़माने में लोग क्या करते थे, वो लोग एनिमल्स का इस्तेमाल करते थे। कैसे इस्तेमाल करते थे, तो यहाँ पे हम समझते हैं। जैसे कि काऊ है, वो हमें क्या देती थी, मिल्क प्रोवाइड करती थी।
सिमिलरली हैन हमें क्या प्रोवाइड करती थी? अंडे, मतलब कि एग प्रोवाइड करती थी। तो हम लोग दूध, एनर्जी के लिए हमें एनर्जी मिलता है इसलिए हम दूध पीते हैं। अंडे से भी हमें अच्छी खासी प्रोटीन मिलती है, तो हमें जो हैन से अंडे मिलते हैं इसका इस्तेमाल करते थे। सिमिलरली हम लोग इन एनिमल्स को अपने साथ रखते थे, कहीं पे भी जाते थे तो काऊ हमारे साथ रहती थी, है ना, ताकि हमें अगर फार्मिंग करना हो या हमें कोई काठ बनाना हो, जैसे हमने अभी भी बुलोक काठ के बारे में देखा, तो फार्मिंग के लिए हमें काऊ चाहिए या बुल चाहिए। फिर हम लोग गॉड को साथ में लेके चलते थे क्योंकि गॉड से भी हमें मिल्क मिलता था। और सिमिलरली हम लोग शिप को साथ में रखते थे क्योंकि हमें शिप में से उनकी जो स्किन है उससे हमें क्या मिलता था? वूल, जिससे हम आप लोगों को पता होगा कि जो वूल की स्किन है वो बहुत ही हीट, मतलब कि गर्मी देती है आपको। आपके पास स्वेटर्स होंगे, जैकेट होंगे, ये जो स्वेटर और जैकेट है इसको पहनने के बाद हमें ठंडी नहीं लगती। मतलब वूल की स्किन में से एक ऐसा कपड़ा बनाया जाता है जिसको पहनने के बाद हम लोग बाहर जो ठंड लगती है विंटर में उससे बच सकते हैं। तो हमने शिप को भी हमारे साथ में रखना शुरू कर दिया ताकि उनकी स्किन से जो हमें वुलन मिल रहा है, जो वूल मिल रहा है, उसके हम कपड़े बना सकें और उन कपड़ों को हम पहन सकें ताकि ठंड में हम लोग अपने आप को बचा सकें। फिर हम लोग पॉलिटरी शुरू किया, मतलब हैन वगैरह को भी हम लोग खाते थे, आज भी लोग खाते हैं, चिकन वगैरह लोग खाते हैं ना। तो उससे क्या होता है कि अगर आप ठंड में चिकन वगैरह खाते हो तो आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है ज़्यादा अच्छा रहता है। और सिमिलरली हमने स्टार्टिंग में पढ़ा फिश के बारे में, तो हम लोग फिश को भी खाते हैं। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हो गई थी, fish farming, cattle rearing, goat, sheep, poultry, cow and hen. तो ये सारी चीज़ें जो हैं पहले का जो एंसाइंट पीपल्स है वो किया करता था। अगर हम पढ़ें तो ये मैंने एक मैप रखा है कि सबसे पहली फार्मिंग कौन सी हुआ करती थी। अब ये सबसे बड़ा सवाल है कि जो एंसाइंट पीपल है ये सबसे पहले कौन सी खेती करता था। तो एंसाइंट पीपल है सबसे पहले किस चीज़ की खेती शुरू की उसने? राइस की खेती शुरू की। Rice was the first grown in the north of the Vindhyas. Vindhyas एक पर्वतमाला है, एक पर्वतमालाओं का ग्रुप है। देखो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है विंध्यास रेंज, जो नर्मदा के आसपास में है। अभी अभी हमने नर्मदा का मैप देखा जिसमें नर्मदा यहाँ पर है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है नर्मदा। तो नर्मदा के पास में विंध्याचल की रेंज है। मतलब हमने पढ़ा ना 8000 साल पहले जो लोग रहते थे, खेती वगैरह करते थे, जो हमने फर्स्ट इमेज देखी सबसे पहली स्लाइड में, ये लोग जो खेती करते थे उनकी सबसे पहली खेती क्या थी? राइस, है ना। तो इस चीज को याद रखना है। सेकंड पॉइंट अगर हम देखें, सबसे पहले एग्रीकल्चर कहाँ डेवलप्ड हुआ था? तो first agriculture develop near Garo hills and Vindhyas. तो देखो मैंने यहाँ पे मैप दे रखा है, मैप में हम इसको इसी तरह से देखते हैं और समझते हैं कि गारो हिल्स और विंध्यास कहाँ पे। तो पहले आप लोग ढूंढो, ध्यान से ढूंढो गारो हिल्स कहाँ पर है। मिला किसी को? यस, you are right, यहां पर है गारो हिल्स, है ना, आसाम, मेघालय, यहां पे।
यहाँ पे एक ब्रह्मपुत्रा रिवर पास होती है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर गारो हिल्स है इसके आसपास में, और यहाँ पे जो नर्मदा है इसके आसपास में जो विंध्याचल की जो रेंज है, जो पर्वतमाला है, इसके आसपास सबसे पहले फार्मिंग शुरू हुआ था, क्योंकि यहाँ पे 8000 साल पहले जो लोग रहा करते थे वो लोग फार्मिंग करते थे, जिसे हम एंसाइंट पीपल भी कहते हैं। तो ये चीजें हमने बेसिक आज पढ़ी। फिर हमने देखा कि यहाँ पे मैंने एक मैप लिखा हुआ है, क्या कह रहा है कि earliest cities flourish about the 4700 years ago। जो पहले के जमाने के जो लोग थे, कितने साल पहले, 4500 मतलब के आसपास, मतलब कि 4700 इयर्स अगो वो कहाँ पर रहते थे? इंदूस रिवर के आसपास, ट्राइब्स के आसपास, tributaries के आसपास रहते थे और गंगा रिवर के आसपास भी रहते थे। मतलब कि 4500 साल पहले। हमने Narmada river के बारे में पढ़ा, ये कितने साल पहले पढ़ा? नर्मदा और ब्रह्मपुत्रा गारो हिल्स के आसपास 8000 साल पहले। फिर सिमिलरली हम लोग देखते हैं कि इंदूस रिवर, उसके आसपास में अच्छी सी सिटी हुआ करती थी। सिटी मतलब बड़े बड़ी बिल्डिंग्स हो गई, छोटे छोटे मकान हो गए, रिवर का आसपास में लोग खेती वगैरह कर रहे हैं, घर में रह रहे हैं, एनिमल्स वगैरह है। यही चीज़ें जो एंसेंट पीपल 8000 साल पहले करता था, यही काम यहाँ पे सिटी में रहने वाले लोग करते थे। बट फर्क इतना ही, ये लोग अलग जगह पर रहते थे। कहाँ रहते थे? इंडस के आसपास, मतलब कि इंडस रिवर के आसपास और गंगा रिवर के आसपास। यहाँ पे एक वर्ड लिखा है tributaries. tributaries का मतलब होता है छोटी छोटी रिवर जो बड़े रिवर को मिल जाती है। देखो यहाँ पे हम इंडस रिवर मतलब कि जो सिंधु रिवर है उसको देखते हैं। ये जो रिवर है इंडस रिवर है, इसके आसपास भी लोग रहते थे। और यहाँ पे जो है गंगा रिवर है, ये मेन रिवर है। और ये जो छोटी रिवर है ना, ये गंगा में यहाँ पे आके मैच हो जाती है। तो इस रिवर को हम इसकी tributaries कहेंगे। तो इसके आसपास और इसके आसपास में सिटी हुआ करती थी। कितने साल पहले? 4700 साल पहले, मतलब 4500 साल आसपास, इतने साल पहले यहाँ पे सिटी हुआ करती थी। और ये भी लोग 8000 साल पहले जो लोग थे उसी की तरह खेती करते थे, घर में रहते थे, गुफा में नहीं रहते थे। फर्क इतना है कि 8000 साल पहले जो एनिमल और जो इंसान था वो केव्स में रहता था और वो एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता था। और 4500 साल पहले जो लोग हैं, जो इंसान हैं, उनके पास कार्ट हुआ करते थे, उनके पास अच्छे खासे मिट्टी के बने हुए कच्चे मकान हुआ करते थे और वो इंडस और गंगा रिवर के आसपास रहते थे। तो ये हमने पढ़ी इंडिया की कुछ बेसिक एंशिएंट history के बारे में।
सिमिलरली अगर हम देखें तो ट्रैवलिंग हमें क्यों करना है? आप ट्रैवलिंग क्यों करते हो? पहले अपने आप से क्वेश्चन पूछो। आप स्कूल क्यों जाते हो अपने घर से साइकिल लेकर? ताकि स्कूल में जाने के बाद आपको एजुकेशन मिले। सिमिलरली आप अपने मामा के घर, चाचा के घर, बुआ के घर क्यों जाते हो? ताकि आपको एक एंटरटेनमेंट मिले, आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मिल सको, आपका माइंड फ्रेश हो। हम लोग अलग अलग सिटी को एक्सप्लोर करते हैं। जैसे आप गुजरात से हो तो राजस्थान घूमने जाते हो, एमपी घूमने जाते हो, महाराष्ट्र घूमने जाते हो। घूमने क्यों जाते हैं? ताकि हमें नई नई प्लेसेस देखना बहुत अच्छा लगता है। सिमिलरली बहुत सारे लोग, 90% लोग ऐसे हैं जिनको नेचुरल प्लेसेस पे जाना बहुत पसंद है, जहाँ पे जंगल हो, वाटरफॉल हो, है ना, बड़े बड़े पहाड़ हो, अच्छी खासी बारिश हो रही हो, है ना, ऐसे प्लेसेस पे विजिट करना हमें बहुत अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि ऐसा एटमोस्फियर हमें पसंद आता है, हमें अच्छा लगता है। तो ऐसे ही आज हम ट्रैवलिंग करते हैं, तो ये चीज़ें बरसों से हो रही है, हज़ारों सालों पहले भी लोग ट्रैवलिंग करते थे। ट्रैवलिंग क्यों करते थे, किस तरह से करते थे? तो यहाँ पे मैंने कुछ रीजंस दिए हैं। People travel from one place to another. जो लोग हैं, आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक लेडी है, उसके हाथ में बैग है, ये ट्रैवल कर रही है एक जगह से दूसरी जगह पे, ये एयरपोर्ट पे खड़ी है। आप तो अभी लेटेस्ट 21st century के हो तो आपको एयरपोर्ट के बारे में पता होगा, जहाँ पे प्लेन्स वगैरह आते हैं ना। तो पुराने ज़माने में लोग ट्रैवल क्यों करते थे? ताकि एक जगह से दूसरी जगह पे जा सके, इंटरेक्ट कर सके, लोगों के साथ मिल सके, है ना, और वो अपने आइडिया को शेयर कर सके। सिमिलरली वो अपना कल्चर भी एक्सचेंज करते थे। जैसे कि मान लो कि आपका कोई फ्रेंड है इंग्लैंड से बिलोंग करता है, आप इंडिया से बिलोंग करते हो, तो उसकी लैंग्वेज, उसका कल्चर, उसका फूड, वो सब अलग होगा। आपका लैंग्वेज, आपका कल्चर और आपका फूड भी अलग होगा। अब आप क्लोज फ्रेंड बन चुके हो तो कुछ चीज़ें आप उनसे सीखोगे, कुछ चीज़ें वो आपसे सीखेगा। तो इसे हम कहते हैं एक्सचेंज ऑफ कल्चर। आप अपने कल्चर को सिखाते भी हो और किसी से सीखते भी हो। तो ये एक्सचेंज ऑफ जो कल्चर है, जो शेयरिंग, जो आइडियाज़ हैं, ये आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हो। क्यों? क्योंकि आप ट्रैवलिंग करते हो। तो ट्रैवलिंग एक बेस्ट चीज़ होती है। आप अगर ट्रैवलिंग करते हो तो ट्रैवलिंग से बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने मिलेगी। तो ट्रैवलिंग करना चाहिए आपको, ईयर में एक बार एक ट्रिप लगानी चाहिए, कोई नई जगह पे घूमने जाना चाहिए ताकि आपको नई नई चीज़ों के बारे में सीखने मिले। आप अगर ट्रैवलिंग करते हो तो क्या क्या करते हो? अपने साथ अपने क्लोथ्स, अपने टॉवल्स या फिर अपने टूथब्रश, ये सारी चीज़ें लेके जाते हो, है ना। पर आपको कहीं ना कहीं कुछ थोड़ी बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ता है। जैसे कि आपको जो घर पे फैसिलिटी मिलती है वो बाहर पूरी तरह से नहीं मिलती, तो आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करते हो ना, थोड़ा कंफर्टेबल होने की कोशिश करते हो। तो वैसे ही ट्रैवलिंग आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाता है। जैसे आप नई स्टेट में जाते हो तो वहाँ पे फूड आपको अच्छा लगता है या नहीं लगता, उनका कल्चर कैसा है, वहाँ के लोग कपड़े कैसे पहनते हैं, कौन से धर्म को फॉलो करते हैं, कौन से रिलीजन को फॉलो करते हैं, ये सारी चीज़ें आप सीखते हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ट्रैवलिंग करना चाहिए। ट्रैवलिंग हम क्यों करते हैं? ताकि एक जगह से दूसरी जगह पे लोगों से मिल सकें, आइडिया को शेयर कर सकें और इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकें।
ओके, तो ये हमने आइडिया शेयरिंग किया। सेकंड अगर हम पढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। बट पहले मैं आप सबको एक क्वेश्चन पूछता हूँ। यहाँ पे एंशिएंट HISTORY खत्म हो गई है, एक पार्ट खत्म हो गया है, सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। How can we know about our past, के हम हमारे पास्ट के बारे में कैसे जान सकते हैं, how can we know about our past. तो आप सबको मैंने ये चीज़ें बताई ना कि 8000 साल पहले लोग रिवर Narmada पर रहते थे, 4700 साल पहले इंडस रिवर और गंगा रिवर या उसके tributaries के पास लोग रहते थे, उन लोगों के पास कच्चे मकान होते थे। 8000 साल पहले लोग गुफा में रहते थे, खेती करते थे। तो मुझे कैसे पता चला? मुझे पता चला एक बुक से। तो हमें हमारे पास्ट के बारे में कैसे पता चलेगा? हमारी जो ओल्ड BOOKS हैं उसको रीड करके। क्योंकि 8000 साल पहले तो बुक नहीं हुआ करती थी, पर लोगों ने जैसे जैसे इन्वेंशन किए, लोगों ने जैसे जैसे चेंजेस किए अपनी लाइफ में, वैसे वैसे लिखना भी शुरू किया, लैंग्वेज भी शुरू की, पढ़ना भी शुरू किया। वैसे हम लोग अगर बात करें BOOKS में और लैंग्वेज में, सबसे पुरानी चीज हमारी क्या है? ड्राइंग। 1000-8000 साल पहले हम लोग लिख पढ़ तो नहीं सकते थे, लेकिन एनिमल्स को देखकर हम ड्राइंग कर सकते थे। और ड्राइंग एक रीज़न बना जहां से हमने अलग अलग लैंग्वेज और अलग अलग हम लोग कह सकते हैं कि वर्ड्स का इन्वेंशन किया। जैसे ABCD, क ख ग, 1 2 3, वैसे ही चाइनीज लैंग्वेज, मराठी लैंग्वेज भी अलग होती है ना। तो ये लैंग्वेज का इन्वेंशन हुआ ड्राइंग की वजह से। हम लोगों ने ड्राइंग करना शुरू किया, वहां से हमने अलग अलग चीज़ों को लिखना और पढ़ना भी शुरू किया। तो जो हम लोग लिख पढ़ सकते हैं, जो हमें पास्ट के बारे में पता चलेगा, कहाँ से पता चलेगा? पुरानी बुक से पता चलेगा। तो पुरानी बुक से हमें पता चलेगा हमारे पास्ट के बारे में। सेकंड अगर हम पढ़ते हैं, यहां तक हमने HISTORY देखी, अभी हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स, जो HISTORY में जानना बहुत जरूरी है। HISTORY के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, इंपॉर्टेंट टर्म पढ़ने वाले हैं। सबसे पहली टर्म है archaeologist. What is meaning of archaeologist? Archaeologist किसे कहते हैं? So people who study the object made and used in the past are called the archaeologist. तो यहां पे एक मैंने इमेज रखी है, आप देख सकते हो कि जो लोग STUDY करते हैं, किसको STUDY करते हैं? पुराने ऑब्जेक्ट्स और पुरानी चीजें जो पास्ट में यूज हुई है उनके बारे में STUDY करते हैं, उसे हम आर्कियोलॉजिस्ट कहेंगे। यहाँ पे मैंने एक इमेज रखी है, आप देख सकते हो कि ये इंसान है, कुछ लोग बैठे हुए हैं, ये पुरानी पुरानी चीजों पे रिसर्च कर रहे हैं, इनके बारे में पढ़ रहे हैं, इनको टेस्ट कर रहे हैं और ट्राई कर रहे हैं जानने की कि ये कितने साल पुरानी है। तो आर्कियोलॉजिस्ट का मतलब होता है कि ऐसा इंसान या ऐसे लोग जो STUDY कर रहे हैं चीजों के बारे में जो पुराने पास्ट में जो यूज होती थी, ऐसे लोगों को हम लोग आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं। तो पहला टर्म हमने पढ़ा, what is the meaning of archaeologist. तो जो इंसान है पुरानी चीजों के बारे में रिसर्च करता है, पढ़ता है, उसे हम आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं।
सेकेंड टर्म हम पढ़ते हैं excavation. What is the meaning of excavation? तो the process of digging under the surface of the earth, मतलब जब हम अर्थ के अंदर कुछ डिग करते हैं, कुछ निकालने की कोशिश करते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट्स को, कुछ चीज़ों को निकालते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक इंसान है जो अर्थ के अंदर डिगिंग कर रहा है, मतलब कुछ खोद रहा है, नीचे चीज़ों को निकालने की कोशिश कर रहा है, है ना। आप देख सकते हो कि ये चीज़ों को निकाल रहा है या फिट करने की कोशिश कर रहा है। आपने ना बड़ा सा बुलडोजर देखा होगा या फिर आपने एक जेसीबी देखा होगा जो क्या करता है, ज़मीन में से मिट्टी निकालता है और अंदर से पुरानी पुरानी चीज़ें अगर मिलती है तो उसको गवर्नमेंट स्टोर करती है उन चीज़ों को। तो जहाँ पे कंस्ट्रक्शन होता होगा आपने इन चीज़ों को देखा होगा कि कंस्ट्रक्शन जो बिल्डिंगें बनाई जाती है उससे पहले जो बड़े बड़े बिल्डर्स होते हैं वो लोग क्या करते हैं, इस तरह से ज़मीन को कुछ मिट्टी विट्टी निकाल के उसके नीचे एक बेस रेडी करते हैं ताकि बिल्डिंग गिर ना जाए। तो इस प्रोसेस को हम एक्सकवेशन कहते हैं। सिर्फ फर्क इतना है, बिल्डर एक्सकवेशन करने के बाद लैंड के नीचे बेस रेडी करता है और ऊपर बिल्डिंग बनाता है, जबकि जो एक्सकवेशन की जो प्रोसेस है इसमें हम लोग डिगिंग क्यों करते हैं, ताकि जो ओल्ड चीज़ें हैं हमारी, उन ओल्ड चीज़ों के बारे में हमें पता चले। ये पता कैसे चलता है? तो गवर्नमेंट को कहीं से लीड्स मिलती है, गवर्नमेंट को कहीं से इंफॉर्मेशन मिलती है, लोग बताते हैं कि भाई यहाँ पे हमें कोई ज़मीन के नीचे से हम लोग खेती कर रहे थे तो हमें भगवान की कोई मूर्त मिल गई। तो वहाँ पे गवर्नमेंट के लोग आते हैं और रिसर्च करने की कोशिश करते हैं कि क्या और भी कुछ चीज़ें हैं जो हमें अंदर से मिल सके, जो हज़ारों, 5000 या लाखों करोड़ों साल पहले किसी इंसान ने अगर ज़मीन में रखी हो तो वो हमें मिले। तो ये जो हमने सबसे पहला टॉपिक हमने पढ़ा एक्सकवेशन, जो है हमारा सेकंड नंबर का टॉपिक है। पहले हमने पढ़ा आर्कियोलॉजिस्ट के बारे में, फिर हमने पढ़ा एक्सकवेशन के बारे में। पॉइंट नंबर 3 हमारे पास है हिस्टोरियंस। कैसे लोगों को हिस्टोरियंस कहते हैं? तो ऐसे लोग जो पढ़े लिखे तो हैं पर STUDY करते हैं किसके बारे में, पास्ट के बारे में। तो देखो, जैसे मैं ना पढ़ा लिखा हूँ, मैंने अच्छी खासी कॉलेज की डिग्री ली हुई है, स्कूल पढ़ी है, जैसे आप भी अभी स्कूल में पढ़ रहे हो, पर आप लोग अभी स्टूडेंट हो और मैं टीचर हूँ, तो ना तो आप हिस्टोरियन हो ना तो मैं हिस्टोरियन हूँ। तो हिस्टोरियन है कौन? ऐसा इंसान जिसने पढ़ लिख तो लिया है पर वो किसके ऊपर रिसर्च कर रहा है? पास्ट के ऊपर, कि पास्ट के लोग कैसे थे, क्या करते थे, है ना, उनकी लाइफस्टाइल कैसी थी, उनके ऊपर रिसर्च कर रहा है, उनके बारे में STUDY कर रहा है। ऐसे लोगों को हम लोग कहते हैं हिस्टोरियन। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अच्छे खासे सर हैं। ये सर क्या कर रहे हैं, इनके हाथ में एक बुक है और पीछे बहुत सारी BOOKS हैं जिसको वो रीड करके उनकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि पास्ट में जो इंसान है वो क्या करता था, वो कैसे खाना बनाता था, क्या कुकिंग करता था, वो सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने की कोशिश करता है। तो ऐसे लोगों को हम लोग क्या कहेंगे, हिस्टोरियन। ये हमने पॉइंट नंबर 3 पढ़ लिया। पॉइंट नंबर 4 हम देखते हैं इंस्क्रिप्शन। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
इंस्क्रिप्शन किसे कहते हैं? तो इंस्क्रिप्शन के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन ले देते हैं। तो इंस्क्रिप्शन एक तरह की राइटिंग है। मैंने आपको बोला ना, हजारों सालों पहले लोग गुफाओं में ड्राइंग करते थे, कि उसके अंदर ड्राइंग करते थे, दीवारों पे ड्राइंग करते थे, वहां से लैंग्वेज की शुरुआत हुई। तो जब हमने लैंग्वेज को शुरू किया तो हमारे पास कोई पेपर नहीं होता था लिखने के लिए। हम किसके ऊपर लिखते थे? दीवारों के ऊपर, पत्थरों के ऊपर लिखना शुरू करते थे। आप देख सकते हो ये पत्थर के ऊपर लिखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो ONOAT, ये सारी चीजें पत्थर के ऊपर लिखी हुई है। यहाँ पे भी इंग्लिश में कुछ लिखा हुआ है। तो जो भी लिखावट, मतलब कि जो भी राइटिंग है जो हार्ड सरफेस पे लिखी गई हो, पत्थर पे लिखी गई हो, हार्ड सरफेस पे लिखी गई हो, मतलब कि स्टोन पे लिखी गई हो या मेटल पे लिखी गई हो, ऐसी चीजों को हम कहते हैं इंस्क्रिप्शंस। क्या कहते हैं? इंस्क्रिप्शंस। इंस्क्रिप्शन का मतलब कि जो हमने लैंग्वेज लिखी है या तो स्टोन पे या तो मेटल पे, इसे इंस्क्रिप्शन कहते हैं। तो मेटल और स्टोन पे अगर कुछ लिखा जाए तो उसे क्या कहते हैं? इंस्क्रिप्शंस। ओके, ये हमारा अच्छा सा टॉपिक है इंस्क्रिप्शंस, इसके बारे में ध्यान से समझ लो, ये EXAM में कई बार पूछा जाता है। इंस्क्रिप्शंस के बाद अगर हम देखें Manuscripts, तो Manuscripts क्या होता है? Manuscripts में भी कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। क्या कि एक तरह की बुक जो है हम लिखते हैं, जैसे आप अपनी नोट्स बनाते हो ना, आप अपनी नोट्स बनाते हो स्कूल की, ट्यूशंस की, वैसे ही पहले के ज़माने में भी लोग लिखते थे, श्लोक लिखते थे, कहानियाँ लिखते थे, है ना, भगवान की पूजा करने के लिए आरती वगैरह लिखा करते थे, बहुत सारी चीज़ें लिखते थे, लेटर वगैरह लिखते थे। तो जो BOOKS है वो लिखी जाती थी। कैसे लिखी जाती थी? बाय हैंड लिखी जाती थी। किस पे लिखी जाती थी? Palm leaf. तो पाम एक तरह का ट्री है और पाम ट्री का जो पत्ता होता है, जो लीफ होती है, उस पे लिखी जाती थी। जैसे आप देख सकते हो कि ये पेजेस हैं, वैसे ही पहले के ज़माने में पाम नाम का जो ट्री है उसके लीफ पे चीज़ों को लिखा जाता था, या फिर उसकी बार्क, जो ट्री है उसकी बार्क, बार्क मतलब उसकी जो छाल होती है ना, मतलब जो पेड़ होती है उसका जो छिलका निकलता है, हम जो उसकी स्किन निकाल दें तो वो जो स्किन होती है पेड़ की, जो बार्क होती है, उसके ऊपर लिखा जाता था। अभी के टाइम में हम किसके ऊपर लिखते हैं? पेपर। हमारे पास व्हाइट पेपर होता है, उसके ऊपर लिखते हैं। पर पहले के ज़माने में लोग पाम लीफ की ट्री पे और या फिर ट्री की बार्क्स पे लिखते थे, उसको Manuscripts कहते हैं। तो इंस्क्रिप्शन और Manuscripts में क्या सबसे बड़ा डिफरेंट है? जो इंस्क्रिप्शन है वो स्टोन और मेटल पे लिखा जाता था, जबकि Manuscripts है वो लीफ या फिर ट्री की बार्क के ऊपर लिखा जाता था। ओके, तो इंस्क्रिप्शन और Manuscripts के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंट है। स्टोन और मेटल पे लिखा जाए तो इंस्क्रिप्शन, लीफ या फिर बार्क पे लिखा जाए तो manuscript. Okay, I hope so कि आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। यहाँ पे मैंने बहुत सारे ऑप्शंस लिखे हुए हैं Manuscripts के बारे में।
फिर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है Skilled gathers. Skilled gather किसे कहते हैं कि जो लोग हैं किसी रिवर के किनारे इकट्ठे हुए हैं अपनी लाइफ को स्पेंड करने के लिए, जो खेती भी करता है, घर बनाता है, पूरे दिन काम करता है, एनिमल्स को अपने साथ रखता है, खाना पकाता है, ऐसे लोगों को हम लोग Skilled gathers कहते हैं, है ना। The people who gathered for their food, ऐसे लोग जो खाना खाने के लिए और खाना पकाने के लिए इकट्ठे हुए हैं। कहाँ पे इकट्ठे हुए हैं? रिवर नर्मदा के पास, है ना। कितने सालों? तो कुछ हजारों सालों पहले, जैसे मैंने आपको बताया कितने साल पहले, 8000 साल पहले। तो यहाँ पे कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया, बट आप 8000 साल पहले लिख सकते हो। तो कुछ सालों पहले जो लोग थे Narmada river के पास फूड के लिए इकट्ठा होते थे, ऐसे लोगों को हम लोग क्या कहते थे? Skilled gathers. तो ये चीज याद रखनी है, Skilled gathers का मतलब जो Narmada river के पास जो लोग इकट्ठे होते थे खाना खाने के लिए या खाना पकाने के लिए, अपनी लाइफ को एग्जिस्ट करने के लिए, ऐसे लोगों को हम लोग कहते हैं skilled gathers. I hope so कि आप इंजॉय कर रहे हो लेक्चर को, बहुत ही अच्छा लेक्चर जा रहा है। आगे हम लोग अगर पढ़े इंपॉर्टेंट टर्म्स में, तो हमारे पास है tributaries. जैसे मैंने आपको पहले बताया ना कि अगर कोई मेन रिवर को छोटी छोटी रिवर्स मिल रही हैं तो उन छोटी छोटी रिवर्स को हम tributaries कहेंगे। Smaller river that flow into large river said to be its tributary, ऐसे रिवर को हम ट्रिब्यूटरी कहेंगे। अब मैप को समझने की कोशिश करते हैं। देखो यहां से मैं एक मैप बना रहा हूं। देखो ये जो है ना, ये गंगा रिवर है, ये गंगा रिवर है, बांग्लादेश तक जा रही है। अब गंगा रिवर को यहां से यमुना मिल रही है, यहां से चंबल रिवर मिल रही है, जो छोटी छोटी रिवर्स मिल रही है, यहां पे इसको बेतवा मिल रही है, यहां पे इसको घाघरा मिल रही है, गंडक मिल रही है, सोन रिवर मिल रही है। तो गंगा को छोटी छोटी रिवर्स मिल जाती है आगे जाके, तो ये गंगा की tributaries कही जाएगी कि ये जो रिवर्स हैं जो गंगा में मिक्स हो जाती है, तो ये रिवर्स हैं गंगा की tributaries हैं। ऐसे रिवर्स को tributaries कहते हैं। ये अपने आप में छोटी छोटी रिवर्स होती हैं, एक बड़ी रिवर्स को मिल जाती है और ये बड़ी रिवर आगे जाके समंदर में मिक्स हो जाती है। तो I hope so कि आपको tributaries के बारे में क्लियर हो गया होगा, tributaries किसे कहते हैं। तो यहां पे मैंने कुछ टास्क ऐड किया है आप सबके लिए, जो आपका टास्क ऑफ the day होगा, है ना। आपको टास्क में क्या करना है, टास्क में आपको क्या करना है, आपको कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। तो टास्क ऑफ the day है, आपको मैं 3 टास्क दे रहा हूं। Collect the information of oldest book in your society, school और होम। मतलब आपकी स्कूल में या आपके घर में या आसपास जो सबसे पुरानी बुक है उसकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, चाहे वो किसी भी रिलीजन की क्यों ना हो, किसी भी ऑथर की क्यों ना हो, आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है। सोसाइटी में फ्रेंड से, आपके आसपास में लोगों को पूछना है। दूसरा, आपको ये चेक करना है कि आपके आसपास के सोसाइटी में या एरिया में सबसे पुराना वाला ट्री कौन सा है।
ये सबसे बेस्ट मेथड है। आप जब इस चीज़ों को रिसर्च करोगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना कितना डिफिकल्ट है, है ना। जैसे मैंने आपको हिस्टोरियन के बारे में बताया, हिस्टोरियन क्या होता है? ऐसा इंसान जो किसी बुक को पढ़ के HISTORY के बारे में, पास्ट के बारे में रिसर्च करता है। तो आपको भी रिसर्च करनी है। जब आप ट्री के बारे में रिसर्च करने निकलोगे, लोगों से पूछोगे, तो आप भी एक हिस्टोरियन बन जाओगे। उस कुछ वक्त के लिए आप भी एक हिस्टोरियन हो जब आप ट्री के बारे में रिसर्च करते हो। और आपको क्या करनी है, एक ओल्डेस्ट टेम्पल, आपके एरिया में जो सबसे पुराना मंदिर है, या फिर आप मस्जिद, चर्च, किसी के भी बारे में आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। तो ये तीन टास्क मैं आपको दे रहा हूं। सिमिलरली जितने भी हमने इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़े, जैसे आर्कियोलॉजिस्ट हैं, इंस्क्रिप्शन है, Manuscripts हैं, tributaries हैं, इनको आपको नोटबुक में लिख लेना है, उसको समझ लेना है और इन तीन टास्क को आपको एक वीक के अंदर कंप्लीट करना है। अगर एक वीक के अंदर आप इस टास्क को कंप्लीट कर लेते हो तो आप एक ब्रिलियंट स्टूडेंट्स में माने जाओगे। क्लियर है? I hope so आपको लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। आज लेक्चर को हम इतना ही रखते हैं, लेक्चर को वाइंड अप करते हैं। सो SkilTal एजुकेशन में लेक्चर अटेंड करने के लिए thank you. मैं आशीष बचवानी आप सबको thank you कहूँगा।